नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जीडीएस की जो नई रिक्रूटमेंट आई है उसके पूरे नोटिफिकेशन के बारे में। इस वीडियो में हम इस बारे में डिटेल में बात करेंगे। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर ऐसे और भी वीडियोस देखना चाहते हो हमारे चैनल gds खबर को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही साथ बेल वाला आइकन को दबा करके ऑल वाला ऑप्शन भी जरूर सेलेक्ट कर ले, ताकि आपको हमारे द्वारा बनाए गए ऐसे जितने भी वीडियोज़ हैं उनकी जो भी जानकारी वो सबसे पहले मिल जाए। सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मैं भी अभी Post office में बीपीएम के पद पर कार्य कर रहा हूँ और जो इससे पहले वाली वैकेंसी निकली थी उसी में मेरा चयन हुआ था, तो मुझे इस वैकेंसी का पूरा नॉलेज है। तो आपको यहाँ पर जो भी जानकारी मिलने वाली है वो बिल्कुल सटीक जानकारी मिलने वाली है। सबसे पहले बता दूँ कि आपको गूगल पर ये जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है India post G D S online dot G O V dot in, इसको टाइप करना है। जैसे ही आप ये टाइप करोगे आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे। वहाँ पर आपको जो India post G D S online है उस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है G D S online engagement, notification, registration, apply online, fee payment और कैंडिडेट ग्रीवेंसेस। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर डिवीज़न वाइज किस किस डिवीज़न में कितनी कितनी जो वैकेंसीज खाली है उसकी भी सारी डिटेल्स यहाँ पर दे रखी है। और इस वैकेंसी में टोटल जो पद है उनकी संख्या है चालीस हज़ार आठ सौ नवासी, जो कि काफ़ी बढ़िया नंबर है। अब यहाँ पर देखा जाए तो आपको नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करना है, तो आपको यहाँ पर जो नोटिफिकेशन लिखा हुआ है इस यहाँ पर इस वाले कैंडिडेट कॉर्नर में से जो नोटिफिकेशन है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा डिस्क्रिप्टिव नोटिफिकेशन। जब आप इसको क्लिक करोगे तो आपके सामने जो यहाँ पर पीडीएफ है वो डाउनलोड होकर के आ जाएगी, जो कि कुछ इस तरीके की आपके सामने दिखाई देने वाली है। तो यहाँ पर हमने जो नोटिफिकेशन है वो पूरा खोल लिया है। ये नोटिफिकेशन आपके सामने दिखाई दे रहा है, जहाँ पर लिखा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। चूँकि ये एक गवर्नमेंट जॉब है तो यहाँ पर उसी के बारे में लिखा हुआ है, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंदर आती है। अब यहाँ पर इसका पूरा जो शेड्यूल है वो दे रखा है कि सत्ताईस तारीख सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस से ये स्टार्ट है और सोलह फरवरी दो हज़ार तेईस तक इसके जो फॉर्म है उनका जो भी जो कार्यक्रम है वो चलने वाला है। एडिट करेक्शन जो आपको अगर कुछ करना है तो वो आप सत्रह फरवरी से लेकर उन्नीस फरवरी दो दिन के अंदर कर सकते हो। यहाँ पर बीपीएम की कितनी सैलरी होती है, पहले केवल बारह हज़ार का ही नोटिफिकेशन देते थे। आपको पता है कि यहाँ पर जो बेसिक पे होती है उसमें हर साल तीन परसेंट का इंक्रीमेंट लगता है, तो उस इंक्रीमेंट के साथ अगर आप बीपीएम की पोस्ट पर ही रहते हो और पूरी जॉब करते हो तो वो आपका जो बेसिक पेमेंट है वो लास्ट तक जाते जाते उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये हो जाएगा। सेम टू सेम एबीपीएम के केस में जो है दस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये यहाँ पर दे रखा है। उसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी जो चीज़ें इंफॉर्मेशन आपको दिखाई दे रही है कि ब्रांच पोस्ट मास्टर का क्या रोल होता है, एबीपीएम जो होता है उसका क्या रोल होता है, और इसके अलावा एज रिलैक्सेशन किस तरीके से आपको मिलने वाला है और आपके अंदर कौन-कौन सी जो क्वालिफिकेशन है वो होनी चाहिए। तो ये जो सारी डिटेल्स है ये यहाँ पर आप इस पूरे नोटिफिकेशन के अंदर देख सकते हो। इसके अलावा नीचे कुछ जो है एनेक्सर्स दे रखे हैं, ये एनेक्सर्स जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा उस वक्त आपको भर करके देने होंगे। अब बात करें इसके अलावा कि कितने सर्कल्स में कितनी कितनी पोस्ट्स हैं, तो वो भी जानकारी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। वो यहाँ पर आपको कहाँ से मिलेगी वो भी मैं आपको बताता हूँ।
तो ये जो पीडीएफ है ये आप देख सकते हो, जिसमें हर एक स्टेट में कितनी कितनी पोस्ट खाली है वो सारी डिटेल्स यहाँ पर दे रखी है। जैसे आंध्र प्रदेश में अनरिजर्व के लिए इतनी है, ओबीसी के लिए इतनी, एससी एसटी इनके लिए इतनी है, और टोटल 2480 सीट्स यहाँ पर आंध्र प्रदेश में खाली है। राजस्थान की अगर हम बात करें तो राजस्थान में टोटल सोलह सौ चौरासी पोस्ट खाली है और टोटल अगर पूरे इंडिया में बात करें तो चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पद यहाँ पर खाली है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि आपके पास बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है और इस जो वैकेंसी है इसमें अगर आपके परसेंटेजेस अच्छे हैं, अच्छे नहीं भी हो तो भी आपको इसमें फॉर्म जरूर फिलअप करना चाहिए। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है। ये जो जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना। ऐसे और भी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हो हमारे चैनल GDS खबर को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे आपसे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।